स्वागत है आप सबका आईपीएल के मैच नंबर 43 के अंदर। मुकाबला है दिल्ली कैपिटल्स बनाम मुंबई इंडियंस के बीच में, जो खेला जाएगा अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली के ऊपर। मैच टाइमिंग है दोपहर के साढ़े तीन बजे। तो डबल हेडर का पहला मुकाबला है और रिवर फिक्सर का मैच है। हमने देखा था पिछली बार ये दोनों टीम्स वानखेड़े के ऊपर फेस ऑफ करती है और मुंबई इंडियंस जीत दर्ज करती है, क्योंकि यहाँ पर रोमारियो शेफर्ड ने एक बहुत अच्छी पारी खेल रही थी और एनरिच नोकिया की धुलाई कर दी थी। तो let's see इस गेम में क्या होता है। तो सबसे पहले पॉइंट्स टेबल का रुख करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है स्टैंडिंग पोजीशन इस टूर्नामेंट के अंदर जानना। दस टीम्स कंपीट कर रही हैं, टॉप चार टीम क्वालिफाई करती है। फिलहाल ये दोनों टीम्स रडार से बाहर है। दिल्ली कैपिटल्स छठवें स्थान के ऊपर है, जो होम टीम रहने वाली है। इस टीम ने नौ मैचेस खेली हैं। आपको पता होगा ग्रुप स्टेजेस में एक टीम मैक्सिमम चौदह मैचेस खेलती है, तो इनके बचे हैं पांच मैचेस। अब इनको पांच में से कम से कम चार तो जीतने पड़ेंगे अगर इनको रेस के अंदर बरकरार रहना है। तो चार मैचेस ये टीम जीती है, पांच हारी है, नेट रन रेट माइनस के अंदर 0.39 है। वहीं हम देखते हैं मुंबई इंडियंस, इनके लिए भी अभी दरवाजे खुले हैं, इनके लिए भी आने वाले मैचेस मस्ट विन होंगे। अगर ये हारते हैं इनका सफर बंद हो सकता है। तो आठ मैचेस इस टीम ने खेले हैं, आठवें स्थान के ऊपर है, तीन जीती है, पांच हारी है। नेट रन रेट थोड़ा सा बेहतर है कंपेयर टू दिल्ली, माइनस के अंदर पॉइंट टू थ्री है। और जो फॉर्म है दिल्ली का ये रहा है, पिछला मैच जीते, इससे पहले हारे, जीते जीते हारे। मुंबई का फॉर्म, पिछला मैच हारे, उससे पहले जीते, फिर हारे, फिर दो मैचेस से जीत के आए थे। तो let's see क्या होगा इस क्लैश के अंदर। बहुत सी चीजें डिस्कस करने वाले हैं। एक दिल्ली के ऊपर मैच डे गेम है, लास्ट सीजन में भी यहाँ पर एक डे गेम हुआ था सीएसके वर्सेस डीसी का, जिसमें डेवन कॉनवे ऋतुराज गायकवाड़ ने समा बांध दिया था, बहुत अच्छी पारी खेली थी। उसके बारे में बात करूंगा, कैसे यहाँ की कंडीशंस होती है, हर एक चीजें यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे, जैसे कि टैक्टिकल डेटा, प्लेयर के स्टैट्स, एट लास्ट हम मैचअप्स के साथ देखेंगे टीम्स कौन से टाइप के बॉलर्स को विकेट देती है, जैसे ऑफ स्पिन को किसी टीम ने ज़्यादा विकेट दी हो, लेग स्पिन को किसने ज़्यादा दी हो, ये सब के बारे में बात करेंगे। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, फायदा क्या है, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आती है मैं टेलीग्राम पे दे देता हूँ। टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। pitch report देखते हैं। इस वेन्यू के ऊपर चौबीस अप्रैल को डीसी वर्सेस जीटी का मैच हुआ था। फ्लैट यहाँ की पिच रहती है, रन्स बनते हैं और लगभग उस मैच को जीटी ने जीत लिया था। बस फर्क क्या था, वहां पे एनरिच नोकिया को एक ओवर नहीं दिया गया था, इस वजह से दिल्ली कैपिटल्स वहां पर जीत गई। दो सौ चौबीस बनाए थे दिल्ली ने पहले बैटिंग करते हुए, जीटी चेस करने आती है दो सौ बीस बनाती है, चार पांच रन से पीछे रह जाती है। कमाल की पारी थी वहां पे ऋषभ पंत की, क्या खेल रहा है लड़का ये, जितनी तारीफ करे उतनी कम है। आता है पिच के ऊपर, काम कंपोज जिसका नेचर है खेलने का, बिहाइंड द विकेट्स मस्ती करता रहता है हर टाइम पे, ये चुप रहे ऐसा आपको बहुत कम देखने को मिले ऋषभ पंत। वो अच्छी चीज भी है, चंचल है और कमाल के क्रिकेटर है। दो सौ बना सात विकेट के नुकसान पे, चेसिंग टीम एक सौ निन्यानवे बनाती है। यह मैच था डीसी वर्सेस एसआरएच का, कौन भूल सकता है। 125 रन पावर प्ले में बने थे, 223 बना, 167, 181, 197। तो पिछले जो कुछ गेम यहाँ पर खेले गए हैं उनमें रन्स बहुत बने हैं और it's not an easy venue to chase. आमतौर पर बैटिंग फर्स्ट को यहाँ पे एडवांटेज मिला है, मैं पिछले चार पांच मैचों की बात करता हूँ तो। और इस आईपीएल में यहाँ पे दो मैच में दोनों मैचेस बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीते गए हैं। दिल्ली का रिकॉर्ड इस वेन्यू पे हल्का सा खराब रहा है, 81 में से 36 मैचेस जीते हैं। एमआई 17 में से 10 मैच यहाँ पे जीती है, प्रति ओवर 9 के आसपास रन तो बनते ही हैं। और जो लास्ट मैच था डीसीजीटी का, उस मैच में 8 विकेट पेसर का था, 4 विकेट यहाँ पे स्पिनर्स के थे। विकेट कॉलम पिछले दो मैचेस के अंदर पेसर्स ने 16 विकेट निकाला है, पहली बारी में 4, दूसरी बारी के अंदर 12। सेकंड इनिंग्स में पेसर्स का यहाँ पे ज़्यादा बोलबाला रहा है, क्योंकि पहली पारी में जो टीम बैटिंग करती है बड़ा स्कोर बना देती है, सेकंड इनिंग्स में फिर चेस करते हुए ज़्यादा विकेट गिरे जाता है। Under pressure right arm pacer 12, left arm pacer का 4, स्पिनर्स के 12 विकेट है, पहली पारी में 6, दूसरी पारी के अंदर 6, ऑफ स्पिनर्स का 1, लेग स्पिनर्स का 2, लेफ्ट आर्म चाइनामैन का 7 विकेट है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का 2 विकेट है। अब मैं आपको पिच दिखाता हूँ। ये देखो आप लास्ट मैच की पिच, इसमें डायमेंशन 63, 62 और सामने 72 मीटर की बाउंड्री थी। ये देखो आप, ऐसी पिच थी यहाँ। ये डीसी वर्सेस एसआरएच का मैच हुआ था तब की पिच की फोटो है। तब डायमेंशन थोड़े अलग थे, 59, 67, बीच वाली पिच पे मैच नहीं खेला गया था, सामने 74 मीटर। एवरेज बाउंस की बात करते हैं as compare to the last year. हमने देखा था लास्ट ईयर जो बाउंस था दिल्ली के ऊपर वो थोड़ा सा नीचे था। ये आपको दिख रहा होगा व्हाइट कलर की बॉल 2023 को दर्शा रही है, और जो ब्लू कलर की बॉल है जिसको अभी मैंने मार्क किया और एरो मार्क किया हुआ है यहाँ पे 2-3 बार, ये 2024 का बाउंस है। तो आपको बाउंस में फर्क देखने को मिल जाएगा। That's vast difference, बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। सीजन में बॉल अच्छे से बैट के ऊपर एक्स्ट्रा बाउंस के साथ आ रही है। ये स्टेडियम का व्यू आप देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा स्टेडियम में दिखता है। तो कैसे लगी आपको pitch report कमेंट करके बताइए। चैनल पे न्यू सब्सक्राइब कर लो, घंटी बटन दबा दो। दोनों टीम्स ने आपस के अंदर 34 मैचेस खेले हैं। दिल्ली कैपिटल जीती है 15, मुंबई इंडियंस जीती है 19। जब दिल्ली के ऊपर मैच में तो 6-5 यहाँ पे रेशियो रहा है दिल्ली के फेवर के अंदर। दिल्ली कैपिटल्स पृथ्वी शॉ, जैक फ्रस एमसी का ओपन करेंगे, शे होप वन डाउन, या फिर आपको गुलबदीन नईब भी आते हुए दिख सकते हैं जो मिचेल मार्श को रिप्लेस कर रहे हैं। ऋषभ पंत कप्तान, ट्रिस्टन स्टब्स, अक्षर पटेल, अभिषेक पौरेल, कुलदीप यादव। अब टाइम आ गया है कि आप एनरिच नोकिया को बाहर करके लाइजर्ड विलियम्स को खिला लो। Lizaad Williams is a very good bowler, या फिर आप ऑटोनेल बर्टमन को खिला लो, खलील अहमद मुकेश आपको दिख जाते हैं। पचासवां टी ट्वेंटी मैच हो सकता है सुमित कुमार के लिए अगर खेलते हैं तो। गुलबदीन नईब, एनरिच नोकिया, ऑटोनेल बर्टमन, या तीनों में से एक प्लेयर आपको शायद 11 में खेलता हुआ दिखे।
मुंबई इंडियंस, रोहित शर्मा आपको ओपन करते हुए दिखेंगे अलॉन्ग विद ईशान किशन। ईशान किशन का सौवा आईपीएल मैच होगा। Surya Kumar Yadav one down, Tilak Varma, Hardik Pandya, Nehal Wadhera, Tim David, Mohammad Nabi, Piyush Chawla, Coetzee, Jasprit Bumrah. Impact player में यहाँ पे नुवान तुषार आने चाहिए, अगर जरूरत पड़ गई टीम को तो डेविड ब्रेविसस या फिर आपको रोमरियो शेफर्ड भी दिख सकते हैं। मधवाल की जगह थोड़ी मुश्किल है क्योंकि कुछ गेम से पिटाई भी है उनकी। दिल्ली कैपिटल्स पावर प्ले के अंदर 154 का स्ट्राइक रेट लेके बैठी हुई है, बहुत अच्छा इनका आंकड़ा रहा है और नौ मैचेस के अंदर 18 विकेट इन्होंने पावर प्ले के अंदर गवाया है, 28 की औसत है। मुंबई इंडियंस आठ मैच के अंदर 12 विकेट गवा चुकी है पावर प्ले के अंदर, उनचालीस की औसत है, एक सौ इकसठ का स्ट्राइक रेट है, जो बहुत बेहतर आंकड़ा है। हम देखते हैं एक्सप्लोजिव ओपनिंग जोड़ी, वो आपको पता है ट्रेविस और अभिषेक की है हैदराबाद की, उसके बाद सॉल्ट और नारायण की है वन सिक्सटी थ्री का स्ट्राइक रेट, उसके बाद रोहित और ईशान किशन आते हैं पावर प्ले में। इनकी जोड़ी कमाल की रही है, तीसरी बेस्ट जोड़ी है। मिडल फेज की बात करते हैं, ओवर सात से पंद्रह के बीच में दिल्ली ने नौ मैच में इक्कीस विकेट गवाया, इकतीस की औसत है, वन फोर्टी सिक्स का स्ट्राइक रेट है। मुंबई इंडियंस ने आठ मैच में अठारह विकेट गवाया, पैंतीस की औसत, वन फोर्टी सेवन का स्ट्राइक रेट है। दोनों टीम की एक जैसी हालत है। डेथ ओवर के अंदर दिल्ली और मुंबई आगे पीछे ही है। ये देखो आप, मुंबई ने डेथ ओवर में गंवाए हैं ट्वेंटी थ्री विकेट्स और इनका रन्स होता है वन सिक्सटी एट का स्ट्राइक रेट, सोलह की औसत। दिल्ली की अठारह की औसत, एक सौ सतहत्तर का स्ट्राइक रेट, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। अब थोड़ा मस्ती मजाक पे चलते हैं, तो आप ये देखो रजत पाटीदार, क्या इनिंग्स थी भाई साहब, चार छक्के वहां पे मयंक मार्कंडे को मार दिए उन्होंने, बीस बॉलों में पचास किया। पहले क्या हो रहा था टूर्नामेंट में इज्जत ही नहीं थी भाई की, कुछ गेम से ड्रॉप कर दिया तो भाई ने कहेगा हम वो अब हम वो रजत पाटीदार नहीं है जो जीरो पे आउट हुआ करते थे, अब हमको चाहिए फुल इज्जत। और भाई साहब भाई ने ऐसा ही किया, प्लेयर ऑफ द मैच जज किया गया इनको। और यह है हमारे Anrich Nortje. Sorry Gujarat, I tried my best, Pant ने लास्ट ओवर दिया ही नहीं मुझे, ये गेम हरा जाते जिस तरह से बॉलिंग कर रहे थे। वो तो रसिक सलाम को दे दिया था ओवर, वरना एनरिच नोकिया तो कह रहा था भाई गुजरात वालों टेंशन क्यों ले रहे हो, मैं हूं ना, मेरा एक और बचा हुआ है, क्या दिक्कत है। और ये देखो जो सत्रह साल से खुद गूंगे हैं उनको क्या चुप करना, पैट कमिंस ने कह दिया आरसीबी के लिए, आरसीबी से हार के, मतलब इनका भी अलग ही चल रहा है। Let's see, RCB के लिए कह रहा हूँ, सत्रह साल से जो आज तक ट्रॉफी नहीं जीती उनको चुप करके क्या फायदा, हम हराएंगे बड़ी बड़ी टीम्स को, ये इनका कहना है। जैसे मुंबई हो गई, जैसे आपको के के आर या अलग अलग टीम्स दिखती है, के के आर I think जीती थी ईडन गार्डन्स पे जो पहला मैच हुआ था, तो ये बड़ी बड़ी टीम्स को चुप करने का दमखम रखते हैं।
Power play phase, teams कैसा बॉलिंग करिए पावर प्ले के अंदर। दिल्ली कैपिटल्स नौ मैचेस के अंदर चौदह विकेट निकाल चुकी है। इकोनॉमी भाई साहब बहुत ही एक्सपेंसिव है, टेन पॉइंट फाइव की। वही हम देखते हैं मुंबई इंडियंस पावर प्ले के अंदर आठ मैच में बारह विकेट निकाला, इकोनॉमी बहुत बेहतर है। मुंबई विकेट थोड़े कम लियो बट इकोनॉमी वही कमाल की है। मिडल फेस के अंदर ओवर सात से पंद्रह में दिल्ली कैपिटल जैसी कोई टीम नहीं है। नौ मैच में तीस विकेट निकाला है, एट पॉइंट टू की इकोनॉमी जो बहुत अच्छी है, सीरियसली कहूँ तो मैं second best after Lucknow Super Giants. वहीं मुंबई देखते हैं बहुत बुरा पिटती है, सबसे वर्स्ट टीम है मिडल फेस के अंदर, टेन पॉइंट थ्री की इकोनॉमी है, आठ मैच में सिर्फ पंद्रह विकेट निकाला है। कोई वही नहीं है यार कंपैरिजन, दिल्ली कहाँ सबसे टॉप पे, मुंबई सबसे नीचे। डेथ ओवर के अंदर मुंबई और दिल्ली साथ साथ में, चाहे बैटिंग हो चाहे बॉलिंग हो, सत्रह सत्रह विकेट निकाला है, तेरह की इकोनॉमी है दिल्ली के डेथ ओवर में, सबसे ज़्यादा कुटाई इन्हीं की होती है डेथ ओवर में दिल्ली वालों की। फिर मुंबई भी उसी कैटेगरी में आती है, third worst in the death overs. Prithvi Shaw Mumbai का लड़का मुंबई के अगेंस्ट खेलेगा। बारह मैच उन्नीस की औसत, दो सौ नौ रन, एक फिफ्टी जो पिछले गेम में आई थी, I think साठ सत्तर रन की पारी थी वो, सिक्सटी सिक्स की, बहुत अच्छी इनिंग्स थी स्पेशली चेस करते हुए। वेन्यू के ऊपर बीस मैच चार सौ इकतीस रन, दो फिफ्टीज है चेस के ऊपर, यहाँ पर भी इसने अच्छा खेला। तो आप हेड टू हेड वेन्यू कुछ भी देख रहे हो तो उसमें चेस भी थोड़े बेहतर आंकड़े आपको दिखते हैं। जैक फ्रेशर एमसी का किस टीम के अगेंस्ट नहीं खेला, वेन्यू के ऊपर दो मैचेस में अट्ठासी रन है, बैटिंग फर्स्ट 23, चेस के ऊपर पैंसठ। जो इनकी बीस रन की भी पारी आती है ना, अगर दस बॉल भी खेल गए तो आपको छह पॉइंट तो मिलना ही है एक्स्ट्रा। क्यों मिलना है? छह पॉइंट स्ट्राइक रेट का, दो सौ के ऊपर स्ट्राइक रेट होता है तो आपको छह पॉइंट्स बोनस के मिलते हैं, और ये हर गेम में ऐसा कर रहे हैं। अगर ये बीस रन करते हैं, दस बॉल खेलते हैं तो इनको तो कितने पॉइंट मिल जाएंगे, एक छक्का चौका ले लो आप, दो छक्के एक चौके ले लो तो हो जाएगा करीबन दो छक्का दो चौका ले लो आप, आठ आठ सोलह, सोलह और दस छब्बीस, छब्बीस चार तीस, तीस और छः छत्तीस, मतलब तेईस रन में छत्तीस से चालीस पॉइंट दी जाता है, ऐसा प्लेयर है ये। ठीक है, आगे चलते हैं बापू की तरफ। बीस मैचेस के अंदर दो सौ इकसठ रन है, चौदह विकेटें हैं, एट की इकोनॉमी है, उनतीस का स्ट्राइक रेट है। बैटिंग फर्स्ट आठ मैच में वन ट्वेंटी एट, चेस के ऊपर आठ मैचेस में एक सौ तैंतीस, बैटिंग बॉलिंग दोनों से वैल्यू देगा और शायद इस गेम में फिर से आपको वन डाउन खेलता हुआ दिख जाए, क्योंकि इन्होंने कहा था यार मेरे को ऊपर खिलाओ, मेरे में क्या कमी है, टीम मीटिंग्स में मैं बोल सकता हूँ, तो देखते हैं क्या बोल पाते हैं ये। इक्कीस मैच वेन्यू के ऊपर चार सौ उनतीस रन, सत्रह विकेटें, सिक्स पॉइंट सिक्स की इकोनॉमी है। बट I think stubs को इस गेम में प्रमोट किया जा सकता है और ऋषभ पंत जैसा हमने लास्ट टाइम हेड टू हेड के अंदर भी देखा था। होप हेड टू हेड नहीं खेला, वेन्यू के ऊपर पांच रन से चेस करते हुए, रिसेंट फॉर्म इतना खास नहीं है, सच्चाई बताऊं तो आपसे मैं। पंत का पंद्रह मैच सत्ताईस की औसत, तीन सौ तिहत्तर रन से तीन फिफ्टी से ग्यारह कैच तीन स्टंपिंग इसने करी हुई है, अद्भुत आंकड़े हैं। बैटिंग फर्स्ट में तो मत पूछो भाइयों क्या आंकड़े हैं इनके, पांच मैच में टू फिफ्टी एट, चौसठ की औसत। बट चेस के ऊपर ऋषभ पंत की दस मैचेस में एक सौ पंद्रह रन, ग्यारह की औसत है। इवन जो लास्ट टाइम हेड टू हेड हुआ था उसके अंदर एक रन पे आउट हो गए थे, बहुत ही सस्ते के अंदर इस टीम के खिलाफ। तो ये टीम के खिलाफ ये स्पेशली चेस पे बहुत खराब खेले हैं। वेन्यू के ऊपर चालीस की औसत, तैंतीस मैचों के अंदर आठ अर्धशतक है, दो शतक है, मतलब इसको जो यहाँ की चलने की रेशियो है वेन्यू पे वन बाई थ्री रहती है, तीन में से एक मैच में तो चलता ही है। छब्बीस कैच नौ स्टंपिंग, कीपिंग से भी खैर कमाल कर रहा है, हर गेम में कुछ ना कुछ कर रहा है। लास्ट गेम में दो कैच पकड़ा, उससे पहले जीटी वाले मैच में तो उसने जो वहाँ हुआ था अहमदाबाद पे दो कैच दो स्टंपिंग, मतलब अलग ही कीर्तिमान रचा है प्लेयर। स्टब्स एक मैच में इकहत्तर रन हेड टू हेड के अंदर चेस करते हुए आया था, एक्स क्रिकेटर है, स्पिन बहुत अच्छा खेल लेता है, यहाँ की छोटी बाउंड्रीज। वेन्यू के ऊपर तीन मैच में छत्तीस, बैटिंग सेकंड दस और छब्बीस नाबाद। अभिषेक का फोर्टी वन है चेस करते हुए, वेन्यू के ऊपर चार मैच में तिरसठ रन, बैटिंग फर्स्ट बीस एक, चेस के ऊपर फोर्टी टू है। एनरिच नोकिया का आठ मैच में नौ विकेटें, नाइन पॉइंट एट की इकोनॉमी, उन्नीस का स्ट्राइक रेट, बॉलिंग फर्स्ट दो में दो, बॉलिंग सेकंड छः मैच में सात विकेट है। वेन्यू के ऊपर आठ मैचों में सात विकेटें, दस की इकोनॉमी, बॉलिंग से बहुत एक्सपेंसिव गया यार, क्या ही कहने। हेड टू हेड के अंदर दस की इकोनॉमी, वेन्यू के ऊपर दस की इकोनॉमी, मतलब सुताई हुई है इस टूर्नामेंट में। कुलदीप भाई का नौ मैच में सात विकेटें, बॉलिंग फर्स्ट तीन में तीन। वैसे मुंबई इंडियंस स्पिन अच्छा खेलती है, चाइना में हो चाहे कोई भी हो। वेन्यू के ऊपर चौदह मैच में चौदह विकेटें हैं, सात बार विकेटलेस गया और पिछले दो मैचों में छः विकेट निकाल चुका है इस आईपीएल में। देखने लायक और इस गेम में किस तरह से फॉर्म को कंटिन्यू रख पाता है, <clears throat> या फिर आपको इस गेम में शायद पैटर्न ब्रेक होता हुआ दिखे, हाई चांसेस है। <clears throat> मुकेश का एक मैच में दो विकेट है, बॉलिंग सेकंड, पंद्रह की इकोनॉमी थी। वेन्यू के ऊपर नौ मैचेस में आठ विकेट है, तीन से चार वो डालता है ये, और ट्रस्ट करते हैं इसके ऊपर ऋषभ पंत। खलील अहमद का पांच मैच में सात विकेटें, बॉलिंग फर्स्ट में बहुत स्पेशल होगा, चार मैच में सात, डे गेम है, कुछ खास फर्क पड़ने नहीं वाला, चाहे बॉलिंग फर्स्ट हो बॉलिंग सेकंड। वेन्यू के ऊपर नौ मैच में चार विकेट, ग्यारह की इकोनॉमी है। रशीक सलाम पिछले मैच के अंदर ही सोनी के ऊपर तीन विकेट निकाला, हेड टू हेड के अंदर विकेटलेस गया। एक्स प्लेयर है मुंबई का, जी हाँ, ये पहले मुंबई के लिए खेला, फिर केकेआर में गया, केकेआर से अब दिल्ली में है। वार्नर का बाईस मैच चालीस के औसत, साढ़े सात सौ रन, सात अर्धशतक इस टीम के खिलाफ, बट खेलना मेरे को मुश्किल ही लग रहा है क्योंकि पिछले चार आईपीएल इनिंग्स में सिर्फ सैंतीस रन है। ललित भाई मुश्किल है, यश धुल, प्रवीण दुबे, कुमार कुशाग्रा लास्ट टाइम इस टीम के अगेंस्ट डेब्यू किया था, सस्ते में आउट हो गए थे। जया रिचर्डसन, सुमित कुमार, पचासवां IPL I mean T twenty match हो सकता है खेलते हैं तो। ईशांत बाबू का पंद्रह में सोलह, same venue same head to head के अंदर है। गुलबदीन नहीं हेड टू हेड नहीं खेला, वेन्यू के ऊपर उसने दो हज़ार सोलह में यहाँ पे अगेंस्ट इंग्लैंड खेला था और जीरो पे आउट हुए थे चेस करते हुए। पिछले गेम में खलील का पहला तीसरा था, नोकिया का दूसरा चौथा सत्रहवा, रशीक का पांचवा तेरहवा पंद्रहवा उन्नीसवा, मुकेश का छठवां चौदहवा अठारहवा बीसवा, बापू का सातवां नौवां ग्यारहवा, <clears throat> कुलदीप का आठवां दसवां बारहवां सोलहवां ओवर था। मैचअप्स देखते हैं, बट उससे पहले यार मुंबई के स्टैट्स भी हैं। वीडियो यार बहुत लंबी हो जाती है सीरियसली में। चौंतीस मैच हेड टू हेड के अंदर हजार के ऊपर रन है। आज गले में भी पता नहीं क्या हो गया, तीन वीडियो और शूट करने अभी तो। <clears throat> Pakistan वाला बच रहा है, फिर राजस्थान लखनऊ वाला डबल हेडर का दूसरा गेम। <clears throat> बैटिंग फर्स्ट 20 मैचेस में 633 रन, 33 की औसत। चेस के ऊपर 14 मैचेस के अंदर 400 रन है। और सीरियसली कहूँ लास्ट गेम में बहुत अच्छा दिखा था हेड टू हेड के अंदर। वेन्यू के ऊपर 19 मैच 626 रन, 143 का स्ट्राइक रेट, 37 की औसत। बैटिंग फर्स्ट में दो अर्धशतक है, चेस के ऊपर एक दो तीन अर्धशतक है। तो ट्राई किया जा सकता है as a captain, as a vice captain बहुत सी टीमों के अंदर। रोहित कमाल का बैटर बन चुका है अभी फिलहाल, रिस्क लेके खेलता है, विकेट की खुद की वैल्यू नहीं कर रहा, तो और डेंजरस हो जाते हैं ऐसे प्लेयर्स, या तो आर पार वाली इनिंग्स आती है इनकी। Ishan Kishan against Delhi, he loves playing against Delhi. पंद्रह मैच में पाँच सौ सात रन है। लास्ट टाइम भी फोर्टीज़ में आउट हो गए थे आके, वरना एक और फिफ्टी आपको दिखती ईशान किशन से। कीपिंग भी कर रहे हैं, तीन फिफ्टीज इस टीम के खिलाफ। बैटिंग फर्स्ट नौ मैच में दो सौ नब्बे, चेस के ऊपर छह मैच में दो सौ सत्रह रन है। वेन्यू के ऊपर पांच मैच एक सौ अठारह रन से एक बड़ी पारी आई थी, दो चार छिहत्तर, चेस के ऊपर पांच इकतीस और तीन बार तो सिंगल डिजिट स्कोर्स है। ये लफड़ा वाला काम हो गया थोड़ा सा। पिछले दो मैचेस से स्ट्रगल कर रहा है ईशान, जीरो आठ। इस गेम में बड़ी पारी आ सकती है, हाई चांसेस है। सूर्या का तो यार ऑड इवन चल रहा है, ये देखो आप, शतक डक, 52 डक, 78 दस रन। इस गेम में एक बड़ी पारी आ सकती है अगर हम रीजनिंग को फॉलो करते हैं। उन्नीस मैच साढ़े तीन सौ रन हेड टू के अंदर तीन फिफ्टीज, बैटिंग फर्स्ट आठ मैच में दो सौ दो, चेस के ऊपर एक मैच ज़्यादा खेला है, डेढ़ सौ रन है। वेन्यू के ऊपर दस मैच में एक सौ बत्तीस रन है, बैटिंग फर्स्ट छब्बीस, चेस के ऊपर चौबीस, इक्कीस, तेईस, सात, बारह, सोलह, तीन, जीरो, एक भी थर्टी प्लस स्कोर नहीं है। बट आप ऐसे प्लेयर से उम्मीद करते हैं जो इतना बड़ा T twenty I number one batter हो, उसके लिए स्टैट्स मैटर ही नहीं करते। तिलक भाई बहुत अच्छा खेला है, चार मैचेस में नब्बे रन है हेड टू के अंदर। लास्ट गेम में पैंसठ बनाया था इसने, तो कमाल के टच के अंदर है। वेन्यू के ऊपर दो मैचेस में फोर्टी नाइन रन, राजस्थान के अगेंस्ट आई थिंक बनाया था वो फिफ्टी, सिक्सटी फाइव की I mean पारी। नबी का तीन मैच में सैंतीस रन, दो विकेट्स हैं, बीस तीस रन वाला प्लेयर दो तीन ओवर डाल देता है। वेन्यू के ऊपर तीन मैच में फोर्टी सिक्स रन, चार विकेट है। वधेरा हेड टू हेड और वेन्यू दोनों पे खेला था, बट ना बैटिंग आई ना बॉलिंग आई इनकी। हार्दिक पंड्या चौदह मैचों में तीन सौ बारह रन, एक सौ उनतीस का स्ट्राइक रेट है, छः विकेट हैं, एट पॉइंट वन की इकोनॉमी। वो बैटिंग फर्स्ट नौ मैच में दो सौ ग्यारह, चेस के ऊपर नौ मैचेस में एक सौ एक। करेक्शन है यहाँ पे अट्ठारह मैच आएगा यार, वही सोचूं मैं, अट्ठारह मैच आएगा यहाँ पे, तीन सौ बारह रन अट्ठारह मैचों में, बैटिंग फर्स्ट नौ मैच में दो सौ ग्यारह, चेस के ऊपर नौ मैच में एक सौ एक रन है। वेन्यू के ऊपर दस मैच one forty two run, bowling आपको एक दो ओवर करता हुआ दिख सकता है, और बैटिंग तो खैर आपको तिलक वर्मा के नीचे ही दिख करता हुआ दिखना चाहिए। टिम डेविड का चार मैच में एक सौ चार रन है, बैटिंग फर्स्ट बारह पैंतालीस नाबाद, चेस पे चौंतीस तेरह नाबाद, वेन्यू के ऊपर तेरह नाबाद चेस करते हुए। कॉटजिया का चार विकेट है, बॉलिंग सेकंड, अच्छा बॉलर है, हार्ड लेंथ हिट करता है। लास्ट टाइम मुंबई के ऊपर लास्ट ओवर में इसने दो तीन विकेट निकाल दिए थे, तीन I think. Piyush Chawla का चौबीस मैच में छब्बीस विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट बारह में तेरह, same for the bowling second, दस बार वैसे विकेटलेस गया है। वेन्यू के ऊपर पंद्रह मैच में सोलह विकेटें हैं, बॉलिंग सेकंड में ही नंबर थोड़े से बेटर रहे तो करके जा सकता है। बुमराह का बीस मैच में पच्चीस विकेट है, Very special while bowling second venue के ऊपर नौ मैच में आठ विकेट है, नाइन पॉइंट टू की इकोनॉमी है। दो बार विकेटलेस गया वैसे इस वेन्यू के ऊपर। Madhwal wicketless bowling second head to के अंदर। Nuwan Thushara can be very threatful pick, slinger action इसका, स्विंग भी कराता है पावर प्ले के अंदर, ये फायदा होता है। शेफर्ड ने लास्ट टाइम इस टीम के अगेंस्ट थर्टी नाइन की पारी खेली थी, मात्र दस गेंदों में और एक विकेट निकाला था। स्टार्टिंग और पिछले गेम में था हार्दिक का पहला तेरहवा, मैं कैप्टन हूं मैं सब करूंगा वाला मीम वायरल हुआ था इसका। बुमराह का दूसरा पांचवा, पंद्रहवा, सत्रहवा, नुवान तुषारा का तीसरा, छठवां, अठारहवा था, कॉर्जिया का चौथा, सोलहवा, नबी का सातवां, नौवां, ग्यारहवा, पीयूष चावला का आठवां, बारहवां, चौदहवां, तिलक का उन्नीसवां था और शायद बीसवां आपको फिर से तुषारा डालता हुआ दिखता, या तो कॉर्जिया एक और। मेरे समझ के बाहर था, कॉर्जिया ने पहले ओवर के अंदर बहुत परेशान किया था जायसवाल को, उसके बाद यह फोर्थ ओवर डालने के बाद सिक्सटीन ओवर में आया। हार्दिक की कैप्टनसी सीरियसली कहूँ थोड़ी सी ख़राब रही है। अब प्लेयर बहुत अच्छा है, I am a big fan of Hardik, मैं खुद उनको आइडियल मानता हूँ, मैं खुद एक ऑलराउंडर हूँ, बैटिंग पेस बॉलिंग ऑलराउंडर, तो यार क्या ही कहने यार हार्दिक, क्या चल रहा है इनके साथ अभी। पृथ्वी शॉ अगेंस्ट बुमराह, बाईस गेंद सोलह रन, चार इनिंग्स में दोबारा आउट किया है। पीयूष चावला ने पैंतीस बॉलों में बासठ रन देके चार इनिंग्स में दोबारा आउट किया है। वार्नर वर्सेस चावला बारह इनिंग्स में दो बार आउट किया है। बुमराह ने छब्बीस इनिंग्स के अंदर दो, शेफर्ड ने इसको उन्नीस बॉल में अट्ठाईस रन देके चार इनिंग्स में दो बार आउट किया है। ऋषभ पंत की बात करें अगेंस्ट बुमराह तेरह इनिंग्स के अंदर छह बार आउट किया है, फोर्टी थ्री बॉल में फोर्टी रन देके। लास्ट टाइम कॉटजे ने आउट किया था इसको तीन बॉल में एक रन देके। स्टब्स वर्सेस तुषारा पांच गेंदों में नौ रन एक बार आउट किया। शे होप अगेंस्ट बुमराह बीस बॉलों में आठ रन है, तीन इनिंग्स में दो बार आउट कर रखा है। और तो हार्दिक ने भी इसको आउट किया, चौहत्तर गेंदों में इकतालीस रन देके सात इनिंग्स में दो। Mitch Marsh is not available. Bapu against Bumrah तेरह इनिंग्स में तीन बार आउट किया, पैंतालीस बॉल के अंदर फोर्टी सिक्स रन देखे। शेफर्ड ने भी दो बार आउट किया, छह इनिंग्स में बाईस बॉल में चौबीस रन देखे। रोहित शर्मा अगेंस्ट नोकिया चौंतीस गेंदों में साठ रन से सात इनिंग्स में दो बार आउट किया। जिस फॉर्म में भी रोहित खेल रहा है, नोकिया उसके सामने आ गया ना भाई साहब, ऐसा धोएगा वो कि आईपीएल से बाहर हो जाएगा एनरिच नोकिया, जिस तरह से डाल रहा है अभी फिलहाल। ईशान किशन अगेंस्ट कुलदीप, ये थोड़ा सा दिक्कत वाला मैचअप रहा है। पच्चीस बॉल फोर्टी सिक्स रन, चार इनिंग्स में दो बार आउट किया और सबको अच्छा खेला है इसने। सूर्या वर्सेस अक्षर, थोड़ा डिफेंसिव, इकसठ गेंदों के अंदर तिरपन रन है, दस इनिंग्स में एक बार आउट किया है। नोकिया ने छह इनिंग्स में दो बार आउट किया, लास्ट मैच में इन्होंने आउट किया था, बॉटम लग गया था बैट का, मिड ऑन पे कैच आउट हो गए थे, बहुत अच्छा कैच लिया था वहां पे जैक फरस एम सी गर्क ने। हार्दिक पांड्या अगेंस्ट खलील अहमद, पांच इनिंग्स में तीन बार आउट किया, छब्बीस बॉल के अंदर सैंतीस रन देके। तिलक वर्सेस खलील, सात बॉल में दस रन, तीन इनिंग्स में दो। टिम डेविड वर्सेस अक्षर, तेईस बॉलों में बीस रन है, सात इनिंग्स में दो बार आउट किया। मोहम्मद नबी का कोई स्पेशल नहीं।
लेफ्ट आर्म पेसर को मुंबई ने आठ मैच में पंद्रह विकेट दिया, इनको भी लेफ्ट आर्म पेसर से दिक्कत है, ये आप खुद देख सकते हैं, अंडरलाइन कर रहा हूँ मैं। आठ मैच में पंद्रह विकेट, तेईस की औसत, एक सौ इकसठ का स्ट्राइक रेट। दिल्ली कैपिटल्स ने सात मैच में बारह विकेट दिया लेफ्ट आर्म पेसर को, उन्नीस की औसत है। दोनों टीम्स हल्का सा लेफ्ट आर्म पेसर के सामने स्ट्रगल करी है। लेग स्पिन वर्सेस दिल्ली, आठ मैच में ग्यारह विकेट दिया, उन्नीस की औसत है, एक सौ चालीस का स्ट्राइक रेट है, जो ठीक है स्ट्राइक रेट तो, बट एवरेज कम रही है। मुंबई ने अगेंस्ट लेग स्पिन छत्तीस की एवरेज रखी है। Left arm orthodox spin versus Mumbai, पांच मैच में चार विकेट दिया हुआ है। और ऑफ स्पिन की बात करें, दोनों टीम्स ने सही खेला है। Chinaman versus both the teams played well, खेला ही नहीं ज़्यादा। कॉमन कैप्टन निशान, सूर्य कुमार यादव, ये दो मेरे को एक स्पेशल प्लेयर्स लगे हैं। अलग जाना तो बापू एक डिफरेंशियल पिक है, जो बॉलिंग भी बहुत अच्छी कर लेता है इस टीम के अगेंस्ट। बैटिंग में आपको शायद वन डाउन टू डाउन ऐसे कुछ दिख जाए। हार्दिक पंड्या भी, ये दो प्लेयर्स ना सबसे सेफ होंगे, अक्षर और हार्दिक। स्मॉल लीग के हिसाब से बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं। ये थोड़े से डिफरेंशियल ईशान किशन सूर्या जो मैं स्मॉल लीग में शायद करूँ। वार्नर खेलता है तो रोहित आपको फिर एक टॉप क्लास क्रिकेटर दिख जाते हैं खेलते हुए। मैं आपको एक और स्कोर कार्ड की तरफ लेके चलूँ, जब एकमात्र जो पिछले साल यहाँ पे डे गेम हुआ था साढ़े तीन बजे, वो था मुंबई और दिल्ली का मैच नंबर बीस था वो। उसमें ये नहीं यार, ये था सिक्सटी एट ऐसे कुछ मैच था, सिक्सटी सेवन मैच था, ये देखो आप। उसमें क्या होता, ऋतुराज ने सेवेंटी नाइन कर दिया था, कॉनवे ने एट्टी सेवन कर दिया था, शिवम दुबे बाईस, और यहाँ से बॉलिंग में खलील को एक विकेट मिला, ललित अक्षर और कुलदीप विकेटलेस गए थे, चेतन साकरिया नौको को एक एक विकेट मिला, पृथ्वी शॉ ने पाँच किया था, वार्नर ने एट्टी सिक्स बनाए थे, सॉट, ऋषु, यश दया, यश धुल I mean अक्षर, ये सब फ्लॉप हो गए थे। वहाँ से पतिराना चला था स्लिंगर, थिक्शिना चला था एक मिडन ओवर के साथ, दीपक चार ने तीन विकेट निकाले थे। ये डे गेम का हाल था last time. Rishabh Pant must pick, Ishan Kishan भी मेरे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट पिक है। पंत को आप चेस के ऊपर ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं, थोड़ा रिस्की तो है, मैं खुद मानता हूँ, हर गेम में ड्रीम टीम में आया ये, बस कुछ एक आध दो मैच छोड़ दो आप, भाई क्या बंदा ये आते हैं बैटर सेक्शन में। बट चेस के ऊपर आप पंत के बदले होप को ट्राई कर सकते हो, या फिर आप ईशान किशन सिंगल ले लो। सूर्या इंपॉर्टेंट, रोहित इंपॉर्टेंट, यहाँ से तिलक वर्मा भी बहुत अच्छा खेला लड़का, हर गेम में आ रहा है, बहुत अच्छे पॉइंट्स देके जा रहा है, और इस टीम के अगेंस्ट भी ठीक किया हुआ है इसने। जैक फेरसम से गर्क, पावर प्ले का इस्तेमाल, चार मैचेस खेले हैं, चारों बार ड्रीम टीम में आया है, कैचेस भी बहुत अच्छा पकड़ता है ये। बापू इंपॉर्टेंट, हार्दिक इंपॉर्टेंट रहेगा, हार्दिक का रोल विद the ball आपको देखने को मिल सकता है थोड़ा बहुत। नबी आपका कॉल, यहाँ से बुमराह बहुत अच्छे पिक है, खलील अहमद को भी बैक कर सकते हैं आप, नुआन तुषारा बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, या फिर आप ले लीजिए यहाँ पे कुलदीप को या कॉटजिया। मैं कॉटजिया को ले लेता हूँ, टीम मेरी बन गई, कैप्टन कर दूंगा यहाँ पर मैं ईशान और सूर्या को। बहुत रिस्की है बट let's see क्या होता है। All the best for this game, see soon and देखते रहिए Stats Guruji.